ज्ञान 24 में Suman Sharma का प्यार भरा नमस्कार। आज सूर्य ग्रहण है। सूर्य ग्रहण की टाइमिंग्स आपको हर जगह अलग अलग दिख रही होंगी, कोई साढ़े चार बजे से साढ़े पाँच बजे तक या ऐसे बता रहे हैं, लेकिन मैं सिर्फ इतना बताऊंगी कि ढाई बजे से सूर्य ग्रहण का इफेक्ट शुरू हो जाएगा, इफेक्ट शुरू हो जाएगा और मेन जो लगेगा वो शायद साढ़े चार बजे के आसपास में ग्रहण पूरा आंशिक सूर्य ग्रहण है तो शुरू हो जाएगा ग्रहण लगना और साढ़े छः बजे ख़त्म हो जाएगा। अब आप लोग इस ग्रहण के टाइम पे क्या कर सकते हैं? हमारे वातावरण में बहुत सारी चेंजेस हो रहे होते हैं ग्रहण के टाइम पे, ठीक है। जो वाइब्रेशंस हैं, उनकी फ्रीक्वेंसीज हैं, उनमें बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं। अभी ग्रहण के टाइम पे सबसे अच्छा काम है आपके जो भी मंत्र हैं उनका जाप आप ग्रहण के टाइम पे ज़रूर कीजिए। अगर अपनी विशेष के लिए कोई मंत्र आपने उठाया हुआ है, उस मंत्र को कम से कम 108 बार की माला लेके जाप ज़रूर कीजिए। जाप करते समय एक बात का ध्यान रखिए, एक ग्लास पानी ले लीजिए, उसमें तुलसी के पत्ते ज़रूर डाल लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, तुलसी के पत्ते अभी ग्रहण में आप तोड़ नहीं सकते, तो अगर आपके कल के पूजा में आपने तुलसी के तुलसी दल तोड़ा था और वो है कुछ पत्ते तो उसको डाल लीजिए। अगर इन केस नहीं है तो सिर्फ गंगा जल डाल के उस पानी को छोड़ देंगे आप, और वो ग्लास का पानी आप अपने पास रख के और फिर मंत्रों का जाप करेंगे, ठीक है। अगर किसी ने कोई मंत्र अभी लिया ही नहीं है जाप करने के लिए तो आप गायत्री मंत्र का जाप कर सकते हैं सूर्य ग्रहण के टाइम पे, या फिर ओम हैं, या फिर ओम क्लीम कृष्णाय नमः का जाप कर सकते हैं, ठीक है। या आपका कोई अगर सिद्ध मंत्र है या किसी मंत्र का जाप आप पहले से कर रहे हैं तो उसको भी कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ कहने का इतना मतलब है कि ग्रहण के टाइम पे ढाई बजे से लेके साढ़े छः बजे तक आप आ, मान के चलिए एक अप्रॉक्स टाइम है पूरा। इस टाइम के बीच में आप कोई ना कोई मंत्रों का जाप ज़रूर कर लीजिएगा, बहुत सिद्ध होता है, बहुत सिद्धियाँ मिलती हैं, फल भी बहुत अच्छा मिलता है इसके लिए, ठीक है। ये हो गया। इसके साथ साथ आप ग्रहण के टाइम पे कुछ अनाज ज़रूर निकालें। आप चाहें तो चार पांच कटोरियाँ ले सकते हैं, हर कटोरी में अलग अलग अनाज डाल सकते हैं। चावल, गेहूं, दालें अब आपकी हो गई, हल्दी हो गया, नमक हो गया, ये सारे हर कटोरी में भर के और ये सब आपको टच करना है अपने हाथों से, ओके। अगर घर में अलग अलग सदस्य हैं तो सबके नाम की एक एक कटोरी ज़रूर निकालिए, पाँच कम से कम पांच अनाज ज़रूर काउंट कर लीजिएगा और पांच पांच कटोरियाँ हर इंसान अपने लिए निकाले कि ये मेरा दान है। ये ज़रूर आप निकालिए सूर्य ग्रहण के टाइम पे या कोई भी ग्रहण जब लगता है उस टाइम पे किया गया दान बहुत बहुत अच्छा रहता है, फलदायी रहता है।
ठीक है। और इसको दान कब करना है, अभी आपने इसको टच कर लिया तो अभी तुरंत ही ले जाके आप अभी ग्रहण में निकल नहीं सकते। लेकिन क्या है, आपने जब इसको रखा, अच्छा ग्रहण में हम बाहर क्यों नहीं निकलते, कोई ऐसा नहीं, लेकिन हाँ कुछ रेज ऐसे आते हैं पृथ्वी पे जब ग्रहण लगता है तो उसके इफेक्ट से बचने के लिए कहा जाता है कि आप ग्रहण में जितना हो सके इन रेज से बचिए, इसलिए बाहर मत निकलिए, सिर्फ इतना है और कुछ नहीं। बाकी जिनको काम करना है, जिनको ज़रूरी काम है, वो जाते हैं, निकलते हैं, ठीक है। उस टाइम पे जब आपको बाहर जाना है तो आप कुछ मंत्रों का जाप करते हुए चले जाइए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए चले जाइए ताकि आपको एक प्रोटेक्शन मिले, ठीक है। इन अनाजों को आप छू करके इसमें कुछ दान दक्षिणा डाल के इसे रहने दीजिए। जब ग्रहण का टाइम ख़त्म हो जाए तो शाम को आप जा कर के इसको मंदिर में पंडित जी को दान कर सकते हैं या फिर किसी ज़रूरतमंद को भी दे सकते हैं। ये हो गया। इसके अलावा आप अपनी विशेष से रिलेटेड क्या कर सकते हैं, क्योंकि विशेष तो बहुत इंपॉर्टेंट है। नाउ अभी ग्रहण में, ग्रहण के टाइम पे आप अपनी विशेष के लिए सिर्फ मंत्रों का ही जाप करें तो ज़्यादा अच्छा है और कुछ नहीं, क्योंकि जब ये ग्रहण लगता है ना तो हमारी, हम ये मानते हैं कि ईश्वर कष्ट में होते हैं एक तरह से, ठीक है। क्यों? क्योंकि किसी भी चीज़ पे रोक लग जाना, उसकी चमक को छुपा देना, उसे ग्रहण लगना, ग्रहण वर्ड से ही लगता है कि ग्रहण लग गया मतलब एकदम खुशियाँ रुकी, रुक गई हैं, पावर्स रुक गई हैं, ठीक है। तो जब देवी देवताओं के पावर्स रुके हुए हैं तो उस टाइम पे ही उनसे विनती प्रार्थना करने लगना अपने मनोकामना के लिए सही बात नहीं है। आप रुकिए, आप सिर्फ उस समय भगवान की आराधना कीजिए, उनका ध्यान करिए, उनके मंत्रों का जाप कीजिए ताकि ईश्वर की शक्तियाँ फिर से जागृत हो। जैसा हम जानते हैं ना, हम हनुमान चालीसा पढ़ते हैं तो वो क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि हनुमान जी की शक्तियाँ जागृत होती हैं। जब ईश्वर की शक्तियाँ जागृत होंगी तभी तो हमारा कल्याण होगा, तभी तो हमारी मनोकामनाएं भी पूरी होंगी। अभी ग्रहण की वजह से ईश्वरीय शक्तियाँ रुक जाती हैं, कम हो जाती हैं, ठीक है, क्योंकि उनकी जो चमक है, सूर्यदेव, सूर्यदेव की चमक के आगे तो ग्रहण है ना, रोक लिया है, उनकी, उनकी रोशनी को रोक दिया है। तो अब जब पावर्स रुकी हुई हैं तो कैसे? इसलिए अभी आज का दिन, ग्रहण का टाइम बल्कि हम लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, हम इंसानों के लिए। सारे साल और सारे घंटे, सारे महीने, सारे सेकंड, मिनट जितने भी हैं, हम सिर्फ अपने लिए प्रार्थना करते रहते हैं, अपने लिए मांगते रहते हैं, अपनी विशेष के लिए मांगते रहते हैं, अपने परिवार के लिए मांगते रहते हैं, मतलब हम सिर्फ मांगने में रहते हैं बिजी। अभी जब हमारे ईश्वर को हमारी ज़रूरत है, हमारी आराधना की ज़रूरत है, तो हमें सब कुछ छोड़ के सिर्फ भगवान के लिए अभी काम करना चाहिए, भगवान की शक्तियों के लिए काम करना चाहिए। तो इस टाइम पे दोपहर का टाइम है और बहुत अच्छा टाइम है, दिन के टाइम आप सब लोग रिलैक्स रहते हैं। इस टाइम पे ईश्वर के मंत्रों का जाप कीजिए, उनकी शक्तियों को बढ़ाइए, हनुमान चालीसा पढ़िए। मंगलवार का दिन है, आज हनुमान चालीसा पढ़िए, बहुत अच्छा रहेगा। बल्कि अभी जब ग्रहण लग जाए उस टाइम पे बैठ के जितनी बार हो सके हनुमान चालीसा पढ़िए। आप जितना पढ़ेंगे, जब ईश्वर की शक्तियाँ जागेंगी तो जैसे इंसान होते हैं ना हम, जब हम ठीक होते हैं, जब हम मान लीजिए हम बहुत बीमार हैं, हॉस्पिटलाइज्ड हैं, उस टाइम पे जो डॉक्टर आके हमारी केयर करता है, जो नर्स हमारी केयर करती है और जिसकी वजह से हम ठीक हो जाते हैं, वापस से चलने फिरने लगते हैं, सबसे पहले हम उसी को ढूंढते हैं हॉस्पिटल में कि किसने हमारी सेवा की थी, किसने हमारे लिए इतना इतनी मेहनत की, हमें ठीक किया, ठीक है। तो फिर हम जा कर के उनको थैंक यू बोलते हैं, उनको देखते हैं। सेम वैसे ही ईश्वर है। जब ईश्वर की शक्तियों को बढ़ाने के लिए हम यहाँ जाप कर रहे हैं और हर चीज़ कर रहे हैं, मंत्रों का जाप कर रहे हैं, तो जब ग्रहण हटेगा ना, उस टाइम पे भी सबसे पहली नज़र आप पे पड़ेगी, सबसे पहला कंसिडरेशन आपका होगा। उनकी एक नज़र का पड़ जाना हज़ार विशेज़ एक तरफ, ठीक है, और सब मिल जाएगा, फिर तो कुछ बाकी ही नहीं रह जाता। तो इतना इफ़ेक्टिव और इतना इम्पोर्टेंट है आज का सूर्य ग्रहण। और सूर्य ग्रहण में सिर्फ डर के रहना बिल्कुल भी नहीं, बल्कि इस चीज़ को तो ग्रहण को आप लोग ये मानिए कि आपको एक मौका मिला है ईश्वर की तरफ से कि आप ईश्वर के लिए आज खड़े होइए, आज आपको ईश्वर के लिए कुछ करना है। सो, इतनी छोटी सी बात ही मैं बताना चाहती थी। और दान ज़रूर निकाल दीजिएगा। अपने घर में सूर्य ग्रहण के समाप्त होने के बाद गंगा जल के छींटे ज़रूर मारें। मंदिर है तो मंदिर में भी गंगा जल के छींटे ज़रूर मारें, भूलें नहीं, गंगा जल के छींटे मारना बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा इस बात का, ठीक है। और खुश रहिए, घर में शांति बना के रहिए, ठीक है। हमारे ईश्वर अभी हमारी ओर देख रहे हैं और हमें कोशिश रख यही करनी है कि हम उन्हें यही प्रूव करें कि हम उनके बिना कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो हमारा अभी सारा फोकस, सारा ध्यान हमारे भगवान की तरफ ही है। So that's all and yes, God bless you, thank you so much.